एक छोटे से शहर सूरतगढ़ में एक गरीब लड़की नंदनी रहती थी। उसके माता पिता बचपन में ही मर गए थे और अब वो अकेली इस दुनिया में रहती थी। वो एक रहमदिल लड़की थी जो दूसरों की मदद करती थी और किसी से नफरत नहीं करती थी। वो खुद बहुत गरीब थी, मगर दूसरों की मदद के लिए हर वक्त तैयार रहती थी। चूँकि वो अनाथ थी तो अपना घर चलाने के लिए बाजार में फुटपाथ पर लिपस्टिक बेचती थी, लेकिन बहुत कम लोग उससे लिपस्टिक खरीदते थे क्योंकि वो फुटपाथ पर सस्ती लिपस्टिक बेचती थी। एक दिन नंदनी को बहुत सख्त भूख लगी हुई थी। उसने रात से कुछ नहीं खाया था क्योंकि कल किसी औरत ने भी उससे लिपस्टिक नहीं खरीदी थी। वो चाहती थी कि जल्दी जल्दी कोई उससे लिपस्टिक खरीद ले ताकि वो उससे अपने लिए रोटी खरीद सके। इसीलिए उसने फुटपाथ के करीब खड़े एक कपल से कहा, सुनिए, मेरे पास बहुत सारे लिपस्टिक्स हैं, क्या आप एक लिपस्टिक मुझसे खरीद सकते हैं ताकि मैं पेट भरकर रोटी खा सकूं? लेकिन उस मर्द ने उसे गुस्से से झिड़कते हुए कहा,
क्या कहा तुमने? मैं अपनी पत्नी के लिए तुम्हारी सस्ती और घटिया लिपस्टिक क्यों खरीदूं? मेरी पत्नी इम्पोर्टेड लिपस्टिक इस्तेमाल करती है, इसीलिए तो इसके होंठ इतने सुंदर हैं। दफा हो जाओ गरीब लड़की, हमें तुम्हारी ये सस्ती लिपस्टिक नहीं खरीदनी।
ये कहकर वो दोनों वहां से चले गए और नंदिनी दुखी हो गई क्योंकि उन्होंने इसकी मदद नहीं की थी। अब इसे बहुत ज्यादा भूख लग रही थी, मगर अभी तक एक भी लिपस्टिक नहीं बिकी थी। ऊपर से धूप और गर्मी और भी बढ़ रही थी। नंदिनी सोचने लगी, लगता है आज कोई भी लिपस्टिक नहीं बिकेगी और मुझे फिर भूखा ही सोना पड़ेगा। लेकिन अचानक एक बूढ़ी अम्मा उसके पास आकर रुक गई और उससे कहा,
बेटी तुम्हारे पास लिपस्टिक है तो मुझे दे दो, क्योंकि मेरी पोती ने मुझसे फरमाइश की थी कि दादी आज मेरे लिए लिपस्टिक जरूर लाना।
बूढ़ी अम्मा की बात सुनकर नंदिनी खुश हो गई और फौरन लिपस्टिक बूढ़ी अम्मा को दे दी। बूढ़ी अम्मा ने उसे दो सौ रुपए दे दिए और चली गई। नंदिनी ने इतने पैसे देखे तो खुशी से उसकी आंखों में आंसू आ गए और वो कहने लगी, आज तो ऊपर वाले ने मेरी मुश्किल आसान कर दी, अब मैं पेट भरकर खाना खाऊंगी। फिर उसने एक जगह से खाना पैक करवाया और घर की तरफ चल पड़ी। रास्ते में उसे एक जगह एक बूढ़ा आदमी रोता दिखाई दिया। जब नंदिनी ने उससे रोने की वजह पूछी तो उसने बताया कि वो दो दिन से भूखा है। ये सुनकर नंदिनी की आंखों में आंसू आ गए और उसने आधा खाना उस बूढ़े को दे दिया। बूढ़ा खाने को देखकर बहुत खुश हुआ और नंदिनी को बहुत सारी दुआएं दी। नंदिनी बाकी खाना लेकर घर पहुंची तो रात हो चुकी थी। अभी वो खाना खाने बैठी ही थी कि उसके दरवाजे पर दस्तक हुई। नंदिनी ने दरवाजा खोला तो सामने एक छोटी सी बच्ची खड़ी थी। उसने नंदिनी से कहा, मेरा नाम माला है, मैं एक अनाथ हूँ। मैं अपनी मामी के घर रहती थी। वो मुझसे घर के सारे काम करवाती थी और मुझे बहुत मारती भी थी, मगर मुझे खाने को बहुत कम देती थी।
इसीलिए आज जब इसने मुझे मारा तो मैं घर से भाग आई, मगर अब मुझे डर लग रहा है कि मैं कहाँ जाऊँ। क्या तुम मेरी मदद करोगी? नंदिनी को इसकी बातें सुनकर बहुत दुख हुआ। उसने माला को अपने घर के अंदर बुलाया और कहने लगी, तुम्हारी बातें सुनकर बहुत दुख हुआ। मैं भी तुम्हारी तरह अनाथ हूँ और मुझे मालूम है कि दुनिया अनाथ बच्चों के साथ बहुत बुरा सलूक करती है, इसलिए आज से तुम मेरी छोटी बहन हो। अब हम मिलकर इस घर में रहेंगे। माला उसकी बातें सुनकर बहुत खुश हुई। फिर दोनों ने मिलकर खाना खाया और सो गईं। सुबह उठकर नंदिनी अपनी लिपस्टिक का डब्बा उठाकर फुटपाथ पर चली गई, क्योंकि अब इसे माला के लिए भी रोटी का इंतजाम करना था। वो फुटपाथ पर अपनी लिपस्टिक बेच रही थी जब एक पुलिस वाला आया और उससे कहा कि फुटपाथ पर बैठना मना है, इसलिए अपनी लिपस्टिक उठाओ और यहाँ से चली जाओ। जब नंदिनी ने जाने से इनकार किया तो उसने नंदिनी की सारी लिपस्टिक्स उठाकर फेंक दी। नंदिनी ये देखकर रोने लगी क्योंकि उसकी सारी लिपस्टिक्स खराब हो गई थी। वो रोती हुई अपने घर वापस आई। उसे रोता देखकर माला ने परेशानी से पूछा,
क्या हुआ दीदी, तुम रो क्यों रही हो और तुम्हारी लिपस्टिक्स कहाँ हैं?
नंदिनी ने अपने आंसू पोंछकर उसे बताया, एक पुलिस वाले ने मुझे फुटपाथ पर लिपस्टिक्स बेचने से मना किया और फिर मेरी सारी लिपस्टिक फेंक दी। मेरी सारी लिपस्टिक्स टूट गईं। अब मेरे पास और पैसे भी नहीं हैं कि मैं नई लिपस्टिक खरीद सकूं। अब मैं क्या बेचूंगी? अब हम दोनों को भूखा रहना पड़ेगा। ये कहकर नंदिनी रोने लगी और माला ने उसे तसल्ली देते हुए कहा,
दीदी फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। मैं तुम्हें एक राज की बात बताना चाहती हूँ। मैं हर रोज तुम्हारे जाने के बाद जंगल चली जाती थी। एक दिन वहाँ मैंने एक जादुई नहर देखी जिसमें बहुत सारी लिपस्टिक्स आती हैं। चलो हम भी वहाँ चलते हैं, शायद हमें भी वहाँ से लिपस्टिक्स मिल जाएं।
ये सुनकर नंदिनी खुश हो जाती है और दोनों जंगल की तरफ चल पड़ती हैं। जब वो जादुई नहर पर पहुंचती है तो उनकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं, क्योंकि उस नहर में बहुत सारी लिपस्टिक्स बहकर आ रही होती हैं। दोनों बहुत खुश हो जाती हैं। फिर उन्हें नहर की आवाज सुनाई देती है कि ये सारी मेरी लिपस्टिक्स हैं, मगर इन्हें हासिल करने की एक शर्त है। नंदिनी जब ये सवाल पूछती है तो आवाज आती है कि ये लिपस्टिक सिर्फ उसी को मुफ्त में मिल सकती हैं जो किसी गरीब की मदद करता है और रहमदिल होता है। ये सुनकर माला खुशी से कहती है,
फिर तो नंदिनी दीदी को ये लिपस्टिक जरूर मिलेंगी, क्योंकि नंदिनी बहुत रहमदिल है और हर किसी की मदद करती है। जैसे कि मैं एक अनाथ लड़की थी, मेरे पास खाने को कुछ नहीं था, मगर नंदिनी दीदी ने मुझे अपनी छोटी बहन बना लिया और मुझे अपने घर में रहने को जगह दी और खाना भी दिया।
ये सुनकर नहर से आवाज आती है कि फिर तुम ये जादुई लिपस्टिक्स ले सकती हो। फिर नंदिनी और माला ढेर सारी जादुई लिपस्टिक्स लेकर घर आ जाती हैं और वो जादुई लिपस्टिक्स बेचकर बहुत सारे पैसे कमा लेती हैं। जब उनके पास बहुत सारे पैसे जमा हो जाते हैं तो वो अपनी कॉस्मेटिक शॉप खोल लेती हैं। उनकी जादुई लिपस्टिक बहुत मशहूर हो जाती है और औरतें दूर दूर से उनकी लिपस्टिक खरीदने आती हैं। उनकी शॉप पर कस्टमर्स का रश बढ़ जाता है।
और वो बहुत अमीर हो जाती हैं। अब वो बहुत बड़ा घर खरीद लेती हैं और बहुत ठाट से रहने लगती हैं। जिस जगह उनकी कॉस्मेटिक शॉप थी, उसके सामने एक और लड़की की भी कॉस्मेटिक शॉप थी। उस लड़की का नाम प्राची था और वो अपनी आंटी के साथ मिलकर शॉप चलाती थी। मगर जब से नंदिनी की लिपस्टिक और मेकअप का सामान मशहूर हुआ था, तब से सारी औरतें सिर्फ नंदिनी की शॉप से ही खरीदारी करती थी। इस बात पर प्राची का दिल बहुत जलता था और वो अपनी आंटी से कहती,
जब से ये मनहूस नंदिनी ने हमारे सामने अपनी कॉस्मेटिक्स की शॉप खोली है, हमारी तो शॉप ही बंद हो गई है। पहले तो इस शहर की सारी औरतें सिर्फ हमारे पास शॉपिंग के लिए आती थीं, मगर अब न जाने इस लड़की की कॉस्मेटिक्स में कौन सा जादू है कि सारी औरतें इसी शॉप की तरफ भागती हैं।
उसकी आंटी ने ये बात सुनकर उसकी हाँ में हाँ मिलाई और कहा,
प्राची तुम ठीक कह रही हो, नंदिनी के पास वाकई कोई जादू है, इसीलिए तो हमारे सारे कस्टमर्स हमें छोड़कर उसके पास भागे भागे जाते हैं।
कुछ दिन बाद प्राची ने सोचा कि अब हालात इसी तरह रहे तो जल्द ही हमारी शॉप बंद हो जाएगी, इसीलिए हमें नंदिनी की शॉप बंद करवाने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। प्राची की आंटी ने इससे कहा कि वो जल्द अज जल्द इसका बंदोबस्त करे। दूसरी तरफ नंदिनी और माला अपनी रहमदिली और कस्टमर से अच्छे सलूक की वजह से हर जगह मशहूर हो जाती हैं और दिन ब दिन अमीर हो जाती हैं, लेकिन उन्हें अपना पुराना वक्त कभी नहीं भूलता जब उनके पास खाने को कुछ नहीं होता था। इसीलिए वो अब अनाथ बच्चों का और ज्यादा ख्याल रखती हैं ताकि वो किसी के मोहताज ना हो, बल्कि अपने पैरों पर खड़े हो सके। और फिर एक दिन प्राची तंग आकर नंदिनी की शॉप को आग लगाने का प्लान बनाती है ताकि इसकी शॉप और कॉस्मेटिक्स का सारा सामान जलकर राख हो जाए और फिर से सारे कस्टमर्स उनके पास वापस आ जाएं। इसीलिए जब नंदिनी और माला शॉप बंद करके घर चली जाती हैं तो प्राची और उसकी आंटी शॉप पर पहुंच जाती हैं ताकि वो छुपकर उनकी शॉप को आग लगा सकें। लेकिन जब वो ताला तोड़कर शॉप में दाखिल होती हैं तो उन्हें देखकर सारी जादुई लिपस्टिक्स चुड़ैलें बनकर उनके पीछे लग जाती हैं। प्राची और उसकी आंटी इन खौफनाक चुड़ैलों को देखकर बहुत डर जाती हैं और जल्दी से बाहर निकलने की कोशिश करती हैं, मगर दरवाजा बंद होने की वजह से वो बाहर नहीं निकल पाती और चुड़ैलों को देखकर डर के मारे बेहोश हो जाती हैं। सुबह को जब नंदिनी और माला शॉप पर पहुंचती हैं तो प्राची और उसकी आंटी को वहां देखकर बहुत हैरान होती हैं। बाद में वो दोनों होश में आने के बाद नंदिनी और माला को सब कुछ सच सच बता देती हैं कि किस तरह वो रात को छुपकर उनकी शॉप को आग लगाने आई थी। नंदिनी और माला उनको माफ करके चंद जादुई लिपस्टिक्स उन्हें भी दे देती हैं, जिसकी वजह से उनकी शॉप पर भी कस्टमर्स आना शुरू हो जाते हैं और यूं वो नंदिनी और माला की दोस्त बन जाती हैं। आपने इस कहानी से क्या सीखा? अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आप इस तरह की और kahaniyan देख पाएं।